JABALPUR के रामपुर इलाके में एक पेट्रोल पम्प पर उस समय हंगामा मच गया जब पेट्रोल पम्प से पेट्रोल की जगह पानी निकलने लगा। पेट्रोल पम्प पर पेट्रोल भरवाने आए लोग जब अपने वाहनों में पेट्रोल भरवा कर वहां से निकले और कुछ ही दूर जाने के बाद उनके वाहन लड़खड़ा कर बंद हो गए। तभी लोगों ने किसी तरह अपने वाहनों को मैकेनिक को दिखाया। मैकेनिक ने बताया कि उनके पेट्रोल टैंक में पेट्रोल की जगह पानी निकल रहा है, इस कारण वाहन चालू नहीं हो रहे। वाहन मालिक किसी तरह अपने वाहनों को घसीटते हुए पेट्रोल पम्प पहुंचे। देखते देखते पेट्रोल पम्प पर चार पहिया और दो पहिया वाहनों का तांता लग गया। वाहन मालिकों ने जब बोतल में पेट्रोल भरवाया तो उन्हें पेट्रोल की जगह पानी मिला। इसके बाद सभी वाहन चालकों और मालिकों ने पेट्रोल पम्प पर हंगामा कर दिया और नारेबाजी करने लगे। हंगामे की खबर जब गोरखपुर पुलिस को लगी तो वे तुरंत अग्रवाल पेट्रोल पम्प पहुंची और मामले की गुत्थी सुलझाने लगे। हंगामा करने वालों ने खाद्य अधिकारी को भी सूचना देकर मौके पर बुलवाया। लोगों का कहना है कि जब वो अपना वाहन लेकर पेट्रोल पम्प पहुंचे और पेट्रोल भरवा कर निकले और कुछ ही दूरी पर पहुंचे ही थे कि उनका वाहन बंद हो गया। मैकेनिक से जांच के बाद पता चला कि उनके वाहन में पेट्रोल की जगह पानी डाला गया है। इधर खाद्य अधिकारी ने भी पेट्रोल पम्प पर कार्रवाई के आदेश दिए हैं। इधर पुलिस ने कहा कि आम जनता पेट्रोल पम्प को सीज करवाना चाहती है। पेट्रोल पम्प को सीज करना जिला प्रशासन का काम है। पेट्रोल पम्प द्वारा की जा रही इस तरह की लापरवाही और गलती से ना जाने कितने लोगों के वाहनों को नुकसान पहुंचा है, ये वाहन मालिक ही बता सकता है। बहरहाल जिला प्रशासन ने पेट्रोल पम्प की जांच कर सख्त से सख्त कार्रवाई करने का लोगों को आश्वासन दिया है।
सूचना आपको मिली है?
हमको ये अग्रवाल पेट्रोल पम्प करके सूचना मिली थी, तो यहाँ आए कि यहाँ मिलावटी हुई है, शायद वो वाद विवाद हो रहा है, तो आप चले जाइए।
हाँ, क्या सूचना मिली है? तो क्या कुछ कार्रवाई यहाँ पर की जाएगी या क्या संभावित है कार्रवाई?
यहाँ की कार्रवाई फूड वाले करेंगे, है ना, वो भी जो निर्देश देंगे वो कार्रवाई हम करेंगे।
हम्म,
फिलहाल हमारी तरफ से हम नहीं करेंगे कोई कार्रवाई,
अभी तक प्रारंभिक जांच में क्या सामने आया?
सामने ही फूड वाले बताएंगे, क्योंकि जांच करता अधिकारी पेट्रोल के हम है नहीं, फूड है
हम्म। तो सीज कर सकते हैं क्या इसको, कुछ ऐसा है?
नहीं। सीज वो जब बोलेंगे सीज करना है तो करेंगे।
लगभग कितने शिकायतकर्ता थे जो आपके सामने आए अभी?
नहीं नहीं, एस डी एम साहब का फ़ोन आया था।
आपका नाम?
मेरा नाम चेतराम पंधा, नायब तहसीलदार गोरखपुर।
थाना गोरखपुर क्षेत्र अंतर्गत रामपुर चौक के आगे स्थित इंडियन ऑयल के पेट्रोल पम्प में अस्सी परसेंट पानी और बीस परसेंट पेट्रोल दिए जाने की सूचना प्राप्त हुई थी। पुलिस के द्वारा मौके पर आकर देखा गया कि करीब सौ से अधिक लोग यहां पेट्रोल जो लिए थे उनने बाटलों में पेट्रोल भर रखा था, गाड़ी से निकाल कर बताया कि पेट्रोल में अस्सी परसेंट पेट्रोल और अस्सी परसेंट पानी है और बीस परसेंट पेट्रोल है। पुलिस के द्वारा अपने वरिष्ठ अधिकारियों को अवगत कराते हुए फूड डिपार्टमेंट के अधिकारियों को अवगत कराया गया। फूड डिपार्टमेंट की टीम आकर इसमें आवश्यक कार्रवाई कर रही है। फूड डिपार्टमेंट के अधिकारीगण का कहना है कि इसमें सील की सील किया जा रहा है पेट्रोल पम्प को और जो भी कार्रवाई है नमूने लेकर उसमें आगे भी कार्रवाई की जाएगी।
भैया, ये कितने बजे की घटना और ऐसा कितने लोगों ने भराया था?
आ, करीब साढ़े सात आठ बजे की घटना है और सैकड़ों लोगों के द्वारा पेट्रोल भराया जा चुका है। मतलब काफ़ी नुकसान लोगों का हुआ है। गाड़ियों के इंजन में पानी भर गया है। अब उनके लिए एक नई समस्या है इंजन खुलवाने की है।
तो इसमें पेट्रोलियम जो की जो है वो कार्रवाई करेगी कि आप लोग भी करोगे?
अब प्रारंभिक अवस्था में तो फूड डिपार्टमेंट के अधिकारीगण आ चुके हैं और वो अब आवश्यक कार्रवाई कर रहे हैं।